नमस्कार, आप देख रहे हैं First Byte.tv और मैं हूं आपके साथ लकी शर्मा। आस्था में लीन कांवड़िए भोले बाबा का नाम जपते हुए अपनी ये कठोर तपस्या पूरी करते हैं। पूरी यात्रा पैदल तय करके भोले को प्रसन्न करने पहुंचते हैं ये भोले के भक्त। फिर haridwar से जल लेकर अपने चहेते बाबा पर अर्पित करते हैं। ये पूरी यात्रा हिंदू धर्म में बहुत मायने रखती है। इस दौरान गौरव गौरव नहीं रहता, मनोज मनोज नहीं रहता, सब भोले हो जाते हैं। इन भोले की भक्ति में मग्न कांवड़ियों के सुख सुविधा को लेकर पहली बार सरकार द्वारा कोई बैठक बिठाई गई। योगी आदित्यनाथ ने कांवड़ियों पर हेलीकॉप्टर से कांवड़ यात्रा के दौरान फूल बरसाने की बात की और जो रास्ते भोले तय कर रहे हैं उसकी साफ सफाई भी करवाई। इस बैठक में यात्रा के दौरान कांवड़ियों के सोने के लिए सारे शिव मंदिरों को भी साफ करवाने की बात करी गई थी। सोने पर सुहागा तो ये हुआ कि कांवड़ियों के डीजे बजाने पर कोई पाबंदी नहीं लगाई गई। हर भोला अपने शिव के रिमिक्स धुन पर झूम रहा है। डीजे पर बजते फुल बेस पर गानों ने बोल बम के नारों को कहीं छुपा सा लिया है। डाक कांवड़ का क्रेज कुछ इस तरह भोले को भाया कि हर भोला अब डीजे भोला बन गया है। सावन के मौसम में चारों दिशाओं से सिर्फ भोले बाबा ही सुनने को मिल रहे हैं। हजारों लाखों की तादाद में भोले झूमते हुए नजर आ रहे हैं। योगी आदित्यनाथ की वजह से भोले की सवारियां और भी रंगीन हो गई हैं। पूरी पूरी रात जोरों शोरों से कांवड़िए आगे बढ़ रहे हैं भोले का नाम लिए। जहां योगी आदित्यनाथ ने कांवड़ियों के लिए चांदी कर दी है, वहीं कुछ लोग इस शोर को लेकर काफी परेशान हैं। योगी आदित्यनाथ ने कांवड़ियों के बारे में तो सोचा, लेकिन अपने घर में आराम से सो रही जनता का ख्याल करना शायद भूल गए। जहां कुछ लोग इन हाई बेस पर बज रहे गानों से तंग हैं, वहीं इन डाक कांवड़ियों को देखने हजारों लोग अपने घरों से अपने परिवार के साथ आते हैं। रात को इन कांवड़ियों की चकाचौंध ही कुछ अलग होती है। लोग अपने घरों से कांवड़ों को देखते देखते काफी दूर निकल आते हैं। यूं तो डीजे पर बैन ना लगने से कांवड़ियों की मौज आ गई है, लेकिन इन हाई बेस के गानों ने उनके पैरों पर बंधे घुंघरुओं की आवाज ढक दी है। जहां बम भोले की हर जगह जय जयकार हो रही है, वहीं योगी आदित्यनाथ की भी वाह वाह करी जा रही है। नमस्कार, बने रहिए हमारे साथ First Byte.tv.